हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel US virtual campus में। आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग World Geography पर बात करेंगे। ये Geography का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। Geography को दो भागों में, जीएस के दृष्टिकोण से Geography को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। एक है World Geography और एक है इंडियन Geography. ये ठीक है कि इंडियन Geography से सवाल ज्यादातर होते हैं, लेकिन World Geography को भी हम लोग अनदेखा नहीं कर सकते हैं। World Geography से जो सवाल पूछे जाते हैं वो बहुत ही डिसाइडर होते हैं, क्योंकि World Geography पर लोगों का ध्यान नहीं जाता है। ज्यादातर हम लोग इंडियन Geography के प्रति हम लोग थोड़ा सा केंद्रित होते हैं, लेकिन World Geography की कुछ ऐसी बातें हैं जो कि एग्जाम्स में आपको बार-बार देखने को मिलेंगे। इस World Geography की सीरीज जो हम लोगों ने स्टार्ट किया है, तो उसमें आज हम लोग बात करेंगे कॉन्टिनेंट Asia पर, है ना, महादेश। आज हम लोग महादेश सीरीज को स्टार्ट किए हैं और उसमें जो पहला खंड है वो Asia पर आधारित है। Asia से संबंधित आज हम सभी महत्वपूर्ण चीजों को देखेंगे जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो हमारा पॉइंट नंबर वन क्या है, अब हम अपने बिजनेस की स्टार्ट करते हैं। देखिए, Asia को अफ्रीका से अलग करने वाले सागर, पर्वत, आप जो कह लीजिए, Asia को यूरोप से अलग करने वाले, Asia बाकी महादेशों से किस प्रकार से अलग होता है, अगर आप मैप का स्टडी करेंगे, मैप को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कुछ सी है, कुछ माउंटेन है, कुछ स्ट्रेट है, जलसंधि है, जो कि Asia को है ना नॉर्थ अमेरिका से अलग करता है, Asia को यूरोप से अलग करता है। तो सबसे पहले हमारा पॉइंट वन में हम देखेंगे कि Asia अन्य महादेशों से कैसे अलग होता है, कौन-कौन से चीज Asia को अन्य महादेशों से अलग करते हैं। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं भूमध्य सागर, मेडिटेरियन सी। चलिए भूमध्य सागर, चलिए इसके बाद एक कैस्पियन सागर, कैस्पियन सी, इंग्लिश में इसे पढ़ सकते हैं कैस्पियन सागर। चलिए काला सागर, ब्लैक सी, हालांकि ये काला नहीं है, है ना, नाम है इसका काला सागर। और यूराल पर्वत, और यूराल जो पर्वत है, ठीक है ना, ये Asia को अलग करता है यूरोप से। ये जो चार चीज है, मेडिटेरियन सी, कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर ये कई बार पूछा गया है कि कैस्पियन सागर किन दो महादेशों को अलग करता है, तो ये है Asia और यूरोप को। इसमें से कोई भी सवाल उठाया जा सकता है कि मेडिटेरियन सी किन दो महादेशों को अलग करता है, तो उसका जवाब होना चाहिए Asia और यूरोप। तो भूमध्य सागर जिसको मेडिटेरियन सी भी कहते हैं, कैस्पियन सागर, काला सागर और यूराल पर्वत, ये किस दो महादेशों को अलग करते हैं, तो ये Asia को, ठीक है ना, ये यूरोप से अलग करते हैं। मतलब Asia यूरोप से इन चीजों से अलग हो जाता है। चलिए पॉइंट नंबर टू, चलिए अब हम ये देखेंगे कि हमारा Asia जो है वो नॉर्थ अमेरिका से कैसे अलग होता है। देखिए बेरिंग जल संधि, बेरिंग स्ट्रेट, है ना, जल संधि को आप इंग्लिश में स्ट्रेट कह सकते हैं, बेरिंग स्ट्रेट, है ना, बेरिंग जल संधि, पहले आप इसको ऐसे समझ ले, बेरिंग जल संधि, ठीक है ना, बेरिंग इसको हम कह सकते हैं बेरिंग स्ट्रेट, ठीक है ना। ये अलग करता है किसको? Asia को, है ना, उत्तरी अमेरिका से, Asia को उत्तरी अमेरिका से अलग करता है। चलिए अब हम पॉइंट नंबर थर्ड में आते हैं, देखते हैं कि Asia हमारा अफ्रीका से कैसे अलग होता है। देखिए लाल सागर और स्वेज जल डमरू मध्य, है ना, रेड सी, लाल सागर नाम है, लाल सागर और स्वेज जल डमरू मध्य, ठीक है ना, ये अलग करता है। ये किसको अलग करता है? तो ये अलग करता है, चलिए जस्ट ए मिनट, ये अलग करता है सर आपको, ठीक है ना, लाल सागर और स्वेज जल जो डम, जल डमरू मध्य है, ये Asia को अफ्रीका के मुख्य भूमि से अलग करता है। यानी कि Asia अफ्रीका से किन चीजों से अलग होती है? तो लाल सागर से और स्वेज जल डमरू मध्य से। तो ये तो सेपरेशन वाली बात हो गई, Asia बाकी महादेशों से कैसे अलग होता है। चलिए पॉइंट नंबर हम लोग आते हैं फोर में। चलिए अब हम लोग कुछ द्वीप देख लेते हैं कि Asia में कौन से द्वीप किस देश में स्थित है, है ना। इससे सवाल आपको काफी देखने को मिलेंगे, कौन कौन से द्वीप कहां पर स्थित है। चलिए तो द्वीप सेक्शन को अगर हम लोग लेके चलते हैं तो सबसे पहले जापान को पकड़ते हैं, ठीक है ना, होकाइडो, है ना, देखिए ये है होकाइडो, होन्सु, होकाइडो, होन्सु। चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चार द्वीप है ना जापान में बहुत इंपॉर्टेंट है, सिकोकू और एक है क्यू, ठीक है ना, सू। ये जो चार जो है ये द्वीप जो है वह कहां पर है? तो जापान में है। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। होकाइडो बहुत इंपॉर्टेंट ये द्वीप है, होन्सु ये सब औद्योगिक बेल्ट है, ठीक है ना, ये जापान का इंडस्ट्रियल बेल्ट है। सिकोकू और फिर हम ले लेते हैं क्यूशु, ये जापान के ये चार मेजर है ना आइलैंड है। चलिए हम लोग आगे बात को देखते हैं, देखते हैं कि और आइलैंड किन देशों में स्थित है। चलिए जावा और सुमात्रा फेमस आइलैंड है इंडोनेशिया के। अब हम आगे बढ़ते हैं, जावा और सुमात्रा, ठीक है ना, ये फेमस आइलैंड है इंडोनेशिया के। चलिए हम लोग कुछ और देखते हैं आइलैंड, बोर्नियो द्वीप समूह बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे कई बार सवाल भी पूछा गया, बोर्नियो द्वीप, ठीक है ना, इस पर किन देशों का कब्जा है, कौन से देश बोर्नियो द्वीप समूह पर अपना कब्जा जताते हैं? तो वो तीन देश हैं, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, मलेशिया, ठीक है ना, Malaysia and Brunei, and Brunei, आप ऐसा समझिए एंड ब्रुनेई। ये जो तीन देश हैं ये बोर्नियो द्वीप पर अपना अधिकार जताते हैं। चलिए हम लोग आगे देखते हैं कि और भी हम देखते हैं कि हमारे और कौन से द्वीप किस देश में स्थित है। क्यूराइल द्वीप, आपका अगला जो है वह है क्यूराइल द्वीप, ठीक है ना, ये रूस में है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। जाफना प्रायद्वीप है, द्वीप नहीं है, जाफना प्रायद्वीप है। यहाँ पर थोड़ा सा मेंशन करना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जाफना जो प्रायद्वीप है ये भाई श्रीलंका में है। जाफना जो प्रायद्वीप है वो श्रीलंका में है। तो ये कहने का मतलब है ये Asia के प्रमुख ये द्वीप है और उनसे जुड़े हुए देश हैं। एक बार फिर से इसको देख लेते हैं। होक्काइडो, होन्शु, शिकोकू और क्यूशु, ये जापान के चार प्रमुख द्वीप है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद आते हैं जावा और सुमात्रा, ये इंडोनेशिया का प्रमुख द्वीप है। चलिए बोर्नियो द्वीप ये किन देशों से जुड़े हुए हैं? तो इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनेई से, ये तीन देश से ये बोर्नियो द्वीप जुड़ा हुआ है। क्यूराइल द्वीप कहाँ पर है? तो रूस में है। और जाफना प्रायद्वीप है, पेनिनसुला है, और ये श्रीलंका में है। आप ऐसे समझिए। चलिए ये तो द्वीप वाली बात हो गई, ये तो द्वीप वाली बात हो गई। अब हम प्रमुख रेगिस्तान को देख लेते हैं जो Asia महादेश में स्थित है। पॉइंट नंबर फाइव, अब हमारा पॉइंट नंबर फाइव है। अब हम लोग थोड़ा सा डिजर्ट को देखते हैं कि कौन सा डिजर्ट कहां पर स्थित है और वो किस देश में है, ठीक है ना। चलिए इसमें इंपॉर्टेंट जो डिजर्ट है, मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट डिजर्ट के बारे में बात करूंगा। दस्त, ठीक है ना, दस्त ए कबीर, दस्त ए कबीर, ठीक है ना, और थोड़ा सा नाम है अटपटा है, दस्त ए लूट, ये रेगिस्तान है। ये जो दोनों रेगिस्तान है ये ईरान में है, ये जो दोनों रेगिस्तान है वो ईरान में है। इसके बाद एक है अल नफूद, एक और आपका डिजर्ट है अल नफूद, ठीक है ना। अल नफूद जो है, ठीक है ना, ये जो डिजर्ट है आपका सऊदी अरबिया में है। ये जो डिजर्ट है आपका सऊदी अरेबिया में है। नाम है अल अन अन, सॉरी अल नहीं अन होना चाहिए, ये मिस्टेक हो गया है, इसको सुधारा जा सकता है, ठीक है ना। चलिए इसका नाम है अन नफूद, इसका नाम है अन नफूद जो कि सऊदी अरबिया में है। चलिए कुछ और हम लोग डिजर्ट को देखते हैं। चलिए तकला है ना, तकला मकान बहुत फेमस, ये ये कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। तकला मकान जो ये डिजर्ट है ये चीन के अंदर है। और गोबी मरुस्थल, ठीक है ना, ये भी चीन में है। गोबी मरुस्थल जो है ये भी चीन में है। चलिए तो ये इंपॉर्टेंट डिजर्ट है और उनसे जुड़े हुए देश हैं। अब हम लोग कुछ नदियां को देख लेते हैं, कुछ रिवर्स को देख लेते हैं। हमारा ये पॉइंट होगा पॉइंट नंबर सिक्स। चलिए अब हम लोग कुछ रिवर्स को देखते हैं, कौन सा रिवर्स कहां पर है, ठीक है ना, और उनकी क्या विशेषताएं हैं। चलिए पहले हम चलते हैं यांग, यांग सिक्यांग, ठीक है ना। चलिए एक हमारा रिवर है यांगत सिक्यांग, इस पहले रिवर के बारे में देखते हैं। ये Asia का सबसे लंबा ये रिवर है, ठीक है ना। यांग सिक्यांग जो है ना ये Asia का सबसे लंबा नदी है। चलिए यह Asia का सबसे लंबा नदी है जो चीन में स्थित है, ठीक है ना, सबसे लंबी नदी है। चलिए, नाम है इसका यांगत सिकियांग, ठीक है ना, और इसका जो लोकेशन है वो चीन में है। चीन इस पर एक डैम बनाया है, वो फेमस डैम है, थ्री गॉर्ज डैम, ठीक है ना। चलिए, इस नदी पर एक थोड़ा सा और विशेषता वाली बात देख लेते हैं। इस नदी पर जो डैम बनाया गया है, ठीक है ना, थ्री नाम है उसका थ्री गॉर्ज, है ना, थ्री गॉर्ज डैम। इस नदी पर जो डैम का नाम है वह थ्री गॉर्ज डैम बनाया गया है, ठीक है ना। चलिए, डैम बनाया गया है। चलिए, ये तो है यांग, यांग सिकियांग है। अब एक है वांगहो नदी, ठीक है ना। अब हमारा अगला जो है वो वांगहो, वांगहो नदी है ना, इसको येलो रिवर भी कहते हैं, पीली नदी भी कहते हैं इसको, ठीक है ना। यांगहो रिवर, इसको चीन का शोक कहा गया है, ठीक है ना, इसे चीन का शोक कहा गया है। यह हर साल बर्बादी लाता है चाइना में, शोक कहते हैं, है ना, ठीक है ना, इसे चीन का शोक कहते हैं। चलिए, वांगहो नदी के बारे में ये हो गया। अब है एक इंपॉर्टेंट नदी है, वह सिक्यांग नदी। चलिए, एक है यांग, यांग तो सिक्यांग और एक है सिक्यांग नदी। चलिए, एक सिक्यांग नदी। देखिए, अब हम लोग कुछ नदी और उनसे जुड़े हुए शहर को देख लेते हैं, ठीक है ना। सिक्यांग नदी के किनारे एक इंपॉर्टेंट चीन का शहर है, है ना, उसको कहते हैं गवांग झाओ, है ना। गवांग झाओ जो है, चलिए, गवांग झाओ जो है वो चीन का एक प्रमुख शहर है जो कि सिक्यांग नदी के किनारे है। चलिए, यांगत सिक्यांग नदी के किनारे दो इंपॉर्टेंट शहर है, ठीक है ना, यहीं पर मेंशन किया जा सकता है। एक वुहान, जहां से ऐसा कहा जाता है, वुहान एक शहर है जहां से कहा जाता है कि कोविड जो 19 जो स्प्रेड हुआ इसी जगह से स्प्रेड हुआ, और इसी नदी के किनारे एक और शहर है शंघाई। चलिए, तो सिक्यांग नदी के किनारे दो इंपॉर्टेंट शहर है चाइना का, वुहान और शंघाई, और सिक्यांग नदी के किनारे गवांगझाओ एक इंपॉर्टेंट उसका शहर है। चलिए, अब हम आगे आते हैं, एक इंपॉर्टेंट शहर है, आ, नदी है चाओ फ्राया, ये थाईलैंड में है और इसी के किनारे बैंकॉक शहर स्थित है। चलिए, नदी का नाम है चाओ, इंपॉर्टेंट है चाओ फ्राया, ठीक है ना। यह नदी थाईलैंड में बहती है। पहले कहां पर कौन सी नदी है पहले देख लेते हैं। थाईलैंड में बहती है। सब नाम अनोखा नाम है, पहली बार आप सुन भी रहे होंगे। चाओ फ्राया एक थाईलैंड में बहने वाली नदी है, इसी नदी के किनारे बैंकॉक स्थित है, ठीक है ना। चलिए, इसी नदी के किनारे है ना बैंकॉक शहर है। चलिए, बैंकॉक, ठीक है ना, शहर है। चलिए, ये है चाओ फ्राया। अब है मेकांग नदी, बहुत इंपॉर्टेंट नदी के बारे में मैं बात कर रहा हूं। मेकांग नदी ये कई देशों से गुजरती है। मेकांग नदी जो है ना ये कई देशों से गुजरती है। इसमें जो शामिल देश है वह है चीन, थाईलैंड, ठीक है ना। चलिए लाओस, इसमें जो शामिल देश है उसके बारे में मैं बात कर रहा हूं, कंबोडिया और वियतनाम, ठीक है ना, और वियतनाम, इसमें इतने देश मेकांग नदी में शामिल है। ऐसा कहा, ऐसा है कि अमेजन, देखिए दुनिया में अगर अमेजन जो बेसिन है ये सबसे बड़ा बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता वाला वो नदी बेसिन है। अमेजन का जो नदी बेसिन है इसमें दुनिया का सबसे बड़ा वो बायोडाइवर्सिटी रिवर बेसिन है। जो सेकंड, जो सेकंड जो आ, सबसे बड़ा जो बायोडाइवर्सिटी जो हॉट स्पॉट है वो आपका मेकांग नदी का बेसिन है। तो अमेजन के बाद सर्वाधिक बायोडाइवर्सिटी वाला नदी बेसिन मेकांग नदी का है, ये इंपॉर्टेंट बात है। चलिए तो अमेजन बेसिन के बाद अमेजन नदी, ठीक है, आपने नाम सुना होगा, अमेजन के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा, ठीक है ना, बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता, ठीक है ना। चलिए बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता, ठीक है ना, वाला नदी बेसिन, वाला रिवर बेसिन कौन सा है? वाला रिवर बेसिन मेकांग नदी है, ठीक है ना, वो है मेकांग नदी है। थोड़ा ध्यान से इसको देखना होगा। अमेजन सबसे बड़ा है और जो दूसरा सबसे बड़ा है बायोडाइवर्सिटी के लिए मशहूर है वो है मेकांग रिवर बेसिन। चलिए मेकांग के किनारे ही कंबोडिया का जो राजधानी है नाम पेनाह, ठीक है ना, स्थित है। चलिए तो ये हम कह सकते हैं कि जो जो शहर है, आ, क्या कहते हैं उसको, आ, नाम पेना जो शहर है कंबोडिया का, वो इसी नदी के किनारे स्थित है। चलिए तो नाम पेना, ठीक है ना। चलिए ये राजधानी कैपिटल ऑफ, कैपिटल ऑफ कंबोडिया, ये कंबोडिया की राजधानी है। चलिए कैपिटल ऑफ कंबोडिया ले सकते हैं। चलिए ठीक है ना, ये कैपिटल ऑफ कंबोडिया ये किस नदी के किनारे है? तो ये मेकांग नदी के किनारे स्थित है। चलिए तो ये इंपॉर्टेंट ये नदी है। चलिए अब हम लोग चलते हैं टिग्रिस और यूफ्रेटस, ये दो नदी है इराक में बहती है। चलिए ये सारे Asia के प्रमुख नदियां हैं, ठीक है ना। चलिए एक नदी का नाम है टिग्रिस और यूफ्रेटस। चलिए यूफ्रेटस, यूफ्रेटस, ठीक है ना, इसके किनारे स्थित है, शहर का नाम है, हम यहीं पर मेंशन कर देते हैं अल बसरा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अल बसरा तथा, है ना, यूफ्रेटस तथा टिग्रिस, ठीक है ना। और इराक की राजधानी जो बगदाद है, ठीक है ना, वो इस नदी के किनारे है। चलिए देखिए कौन से नदी के किनारे कौन से शहर है, ये एग्जाम्स में बहुत ज्यादा पूछता है। अगर एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बात करें तो नदी और शहर जो वर्ल्ड के हैं, जो कभी-कभी अननोन शहर पूछ देता है, वो शहर के बारे में पूछ देता है जो ज्यादा चर्चा में नहीं रहता है, उनसे जुड़े हुए नदी कि ये शहर किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। बहुत नोन नदी के नाम ना पूछ करके कभी-कभी कम जो नोन है ना वो वैसे नदी और शहर के बारे में एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए तो हमारा अगला पॉइंट क्या है, यूफ्रेटस। इस शहर की, इसके किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, अल बसरा, ये इराक का शहर है, ठीक है ना। और टिग्रिस, ये इसके किनारे कौन सा शहर, ये शहर है बगदाद है ना, ये सिटी का नाम है, ठीक है ना, स्थित है। और यही जो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी, तो दजला फरात जो नदी है, यही नदी है यूफ्रेटस और टिग्रिस। आज के डेट में हम इसको यूफ्रेटस और टिग्रिस कहते हैं। मेसोपोटामिया के सभ्यता के समय में इसका नाम था दजला फरात, ठीक है ना। चलिए तो ये यूफ्रेटस और टिग्रिस ये किस देश में बहती है, ये इराक में बहने, बह, बहने वाली नदी है, ठीक है ना, इराक में बहती है। चलिए कुछ और देश के नाम और उनके नदी को देखते हैं। देखिए एक है इरावदी नदी, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इरावदी जो नदी है वो म्यांमार की ना जीवन रेखा कहलाती, लाइफ लाइन कहलाती है। चलिए इरावदी नदी कहाँ बहती है, इरावदी नदी म्यांमार में बहती है। तो इसका मतलब है, सीधी सी बात हम कह सकते हैं, इरावदी नदी को, ठीक है ना, म्यांमार का जीवन रेखा, जीवन रेखा कहा जाता है, ठीक है ना। जो इरावदी नदी है वो उसे म्यांमार का जीवन रेखा कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। चलिए सालविन नदी म्यांमार की सबसे लंबी नदी है। आगे हम बात को देखते हैं, सालविन नदी, सालविन नदी म्यांमार की, ठीक है ना, म्यांमार की सबसे लंबी नदी है, सबसे लंबी नदी है। चलिए हम लोग बात को आगे हम लोग लेके चलते हैं। देखिए एक नदी का नाम है सिनानो। सिनानो नदी जापान की सबसे बड़ी नदी है। चलिए यह हमें सब समझना है, सिनानो नदी जापान की, ठीक है ना, सबसे बड़ी नदी है, सबसे बड़ी नदी है। सिनानो जो है वो जापान की सबसे बड़ी नदी है। चलिए हम लोग बात करते हैं ब्रह्मपुत्र के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए ब्रह्मपुत्र तीन देश में बहता है, एक है चीन, भारत और बांग्लादेश, ठीक है ना। चलिए ब्रह्मपुत्र के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, अपने देश से संबंधित है तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ब्रह्मपुत्र तीन देश में प्रवाहित होता है, एक चीन में, ठीक है ना, एक भारत में और एक बांग्लादेश में।
ठीक है ना। चलिए इसके उत्पत्ति, इसका ओरिजिन देख लेते हैं कि ये ब्रह्मपुत्र निकलता कहाँ से है, तो तिब्बत के ग्लेशियर से निकलता है और उस ग्लेशियर का नाम है चेम युंगडुंग, ठीक है ना। इसका ओरिजिन कहाँ से है, कहाँ से इसकी उत्पत्ति है, ब्रह्मपुत्र की उत्पत्ति कहाँ से है, तो चेम युंग डुंग ग्लेशियर, है ना, ये ग्लेशियर का नाम है, ये तिब्बत में ग्लेशियर है और यहीं से ये निकलती है और कहाँ जाकर कि ये फिर मिल जाती है, बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है, ठीक है ना। इसका फॉल कहाँ पर होता है, ये कहाँ पर गिरती है, तो बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है ब्रह्मपुत्र नदी। देखिए इसको यारलुंग सांगपो, इसको तिब्बत में कहा जाता है, चीन में अभी आप कह सकते हैं, चीन में इसको कहा जाता है यारलुंग सांगपो, ठीक है ना। चलिए ब्रह्मपुत्र को, एक ब्रह्मपुत्र के बारे में इंपॉर्टेंट बात है, ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में, तिब्बत में क्या कहा जाता है, यारलुंग सांगपो, ठीक है ना, तथा बांग्लादेश में इसे क्या कहा जाता है, चलिए ये भी थोड़ा सा देख लेते हैं, बांग्लादेश में इसका नाम क्या है, तथा बांग्लादेश में इसे जमुना कहा जाता है, ठीक है ना, इसका नाम है जमुना कहा जाता है। चलिए ये ब्रह्मपुत्र का नाम है। देखिए ब्रह्मपुत्र को कहाँ क्या कहा जाता है, तिब्बत में इसका नाम है यारलुंग सांगपो, बांग्लादेश में इसे जमुना कहा जाता है। और जब इसी ब्रह्मपुत्र जमुना में जब गंगा मिलती है तो इसका नाम पद्मा होता है, ठीक है ना। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब, ठीक है ना, जमुना में गंगा मिलती है बांग्लादेश में, जब जमुना में गंगा मिलती है, मिलती है तो है ना, इसका नाम क्या हो जाता है, इसका नाम पद्मा हो जाता है। चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है नदी से रिलेटेड। तो बच्चों हम लोगों ने अभी क्या, अभी हम लोगों ने टोटल चीजों को क्या देखा है, एक बार इसको फिर से रिकैप कर लेते हैं, ठीक है ना। चलिए इसके बाद हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे। अभी हम लोगों ने सबसे पार्ट ए में देखा, आ, ये Asia वाले सेशन में कि Asia किन किन महादेशों से कैसे कैसे अलग होता है। तो भूमध्य सागर, कैस्पियन सागर, ठीक है ना, काला सागर और यूराल पर्वत Asia को यूरोप से अलग करते हैं। यहाँ पर ये जो चिन्ह है ना वो अलग करने वाला है। चलिए ठीक है, बेरिंग स्ट्रेट, बेरिंग जल संधि Asia को उत्तरी अमेरिका से अलग करता है, नॉर्थ अमेरिका से अलग कर देता है। लाल सागर, स्वेज जलडमरू मध्य है, वो Asia को अफ्रीकी भूमि से अलग कर देता है। तो Asia बाकी महादेश से कैसे अलग होते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से। कई बार पूछा गया कि कैस्पियन सागर Asia को किन महादेश से अलग करता है, तो जाहिर सी बात है कि वो यूरोप होगा।
चलिए अब हम आते हैं पॉइंट नंबर फोर में कि कौन कौन से द्वीप किस किस देश में है। देखिए ये चार द्वीप का नाम है होकाइडो, होन्सु, शिकोकू और क्यूशू। ये जापान में, ये इंपॉर्टेंट, ये चार है ना, ज्यादातर जापान की मैक्सिमम जनसंख्या इसी चार द्वीप पर स्थित है, केंद्रित है। ये एक इंडस्ट्रियल बेल्ट, खासतौर पर होन्सु और होकाइडो जो है ना वो उसका इंडस्ट्रियल बेल्ट है जापान का। चलिए इसके बाद हम आते हैं जावा और सुमात्रा, ये फेमस द्वीप समूह है इंडोनेशिया का। बोर्नियो द्वीप पर अधिकार है तीन देशों का, इंडोनेशिया का, मलेशिया का और ब्रुनेई का। चलिए क्यूराइल द्वीप कहां पर है? तो क्यूराइल द्वीप है ना रूस में है। और जाफना प्रायद्वीप का नाम है जो कि श्रीलंका में है। चलिए रेगिस्तान सेक्शन को हम लोगों ने क्या देखा, कौन सा रेगिस्तान कहां पर है? तो दस्ते कबीर ईरान में है, दस्ते लूट भी ईरान में ही है, ये दोनों। चलिए अल नफूद ये सऊदी अरबिया में है। चलिए टकला मकान जो है वो चाइना में है, गोबी मरुस्थल भी चीन में है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं रिवर्स के बारे में कि कौन सा रिवर्स कहां पर है, ठीक है ना, और उस रिवर्स की क्या खासियत है। तो यांगत्से सिकियांग जो है ये Asia का सबसे लंबी नदी है जो चीन में स्थित है। पहले हम इसको इतना समझते हैं। इस नदी पर थ्री गॉर्ज डैम बनाया गया है, बहुत बड़ा वो डैम है। चलिए वांगहो नदी को ना, ये इसको है ना येलो रिवर भी कहा जाता है, है ना, पीली नदी भी कहा जाता है, हालांकि पीली है नहीं, नाम है इसका। इसे चीन का शोक कहा जाता है, हर साल ये डैमेज लाता है, ठीक है। चलिए सिक्यांग, इसको सिक्यांग आप पढ़े, ठीक है ना, सिक्यांग नदी के किनारे गुआंगझाओ, वहां का एक फेमस शहर है गुआंगझाओ, और वो चीन का गुआंगझाओ जो है वो सिक्यांग नदी के किनारे है। चलिए चाओ फ्राया एक इंपॉर्टेंट नदी है जो कि थाईलैंड में बहती है, ठीक है ना, और इसी नदी के किनारे जो है ना आप थाईलैंड का जो कैपिटल है बैंकॉक, ये इसी नदी के किनारे स्थित है चाओ फ्राया। मेकांग नदी के बारे में क्या है भाई? मेकांग नदी अमेजन के बाद दुनिया का सबसे बड़ा बायोडाइवर्सिटी रिवर है, ठीक है ना। चलिए ये किस देशों से गुजरता है? चीन, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम से ये गुजरता है। चलिए अब इसके बाद एक मेकांग नदी है ना, मेकांग नदी के किनारे जो कंबोडिया का राजधानी है ना नाम पेना स्थित है। चलिए यूफ्रेटस और टिग्रिस जो नदी है वो इराक में बहती है। यूफ्रेटस नदी के किनारे अलबसरा नाम का शहर है और टिग्रिस नदी के किनारे बगदाद नाम का शहर है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। इरावदी नदी को म्यांमार का जीवन रेखा कहते हैं, ठीक है ना, और इसी नदी के किनारे एक इंपॉर्टेंट बात है, है ना, आ, क्या कहते हैं, यांगून और मांडले शहर, यही मांडले शहर है जहां पर बहादुर शाह जफर को भेज दिया गया था, मांडले के जेल में उनका वहां पर देहांत हुआ था, ठीक है ना। चलिए तो ये इसी का ना पुराना नाम बर्मा है, यही म्यांमार का पुराना नाम बर्मा है। चलिए तो इसके किनारे स्थित शहर कौन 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 है भाई? इसके किनारे जो स्थित शहर है, चलिए कौन है, तो एक शहर है यांगून, चलिए, और दूसरा शहर है मांडले, और दूसरा शहर है मांडले। सालवी नदी है ना म्यांमार की सबसे लंबी नदी है। चलिए, सिनानो नदी का संबंध किस देश से है, तो वो जापान से है, ये सब याद रखना है। चलिए, ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में थोड़ा सा जानकारी ले ले। ब्रह्मपुत्र नदी चीन, भारत और बांग्लादेश के बीच स्थित है, ठीक है ना, ये तीन देश में बहती है। ये उसकी उत्पत्ति कहाँ से है भाई, ये कहाँ से निकलती है, ये ये नदी कहाँ से निकलती है, तो चेम युंगडुंग, देखिए ग्लेशियर का नाम है जो तिब्बत में है। और ये कहाँ पर जाके गिरती है, इसका फॉल कहाँ पर होता है, तो बंगाल की खाड़ी में। ब्रह्मपुत्र को अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम है, ठीक है ना। चलिए, ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में क्या कहते हैं, यारलुंग सांगपो। बांग्लादेश में जब ये जाती है तो इसका नाम क्या हो जाता है, यमुना नहीं जमुना, हाँ ये थोड़ा सा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसका नाम जमुना हो जाता है। और जब जमुना में गंगा जाकर मिलती है तब इसका नाम क्या हो जाता है, पद्मा हो जाता है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट बात है Asia से संबंधित। अब हम Asia के कुछ देशों के बारे में इंपॉर्टेंट बातों को थोड़ा सा जान लेते हैं। चलिए, ये हमारा जो पॉइंट था, अभी तक हम लोग पॉइंट सिक्स पर बात कर रहे थे, ठीक है ना, रिवर सेक्शन सिक्स नंबर था। चलिए अब हम लोग पॉइंट नंबर सेवन की ओर मूव करते हैं। चलिए देखिए, स्वात घाटी है ना, ये पाकिस्तान में स्थित है और इसको आ, पाकिस्तान का ना स्वर्ग कहा गया है। चलिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले पाकिस्तान से स्टार्ट करते हैं। स्वात घाटी है ना कहां पर है, पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान का स्वर्ग कहते हैं। स्वात घाटी को पाकिस्तान का स्वर्ग कहते हैं, बस आप ब्रीफ में सीखें। चलिए देखिए, एक साल्ट रेंज है पाकिस्तान में, एक साल्ट रेंज है जो कि सेंधा नमक के लिए विश्वविख्यात है। साल्ट रेंज कहाँ है भाई, दुनिया की किस जगह पर साल्ट रेंज है, उसका नाम है साल्ट रेंज। ये कहां पर है, तो ये पाकिस्तान में है। और ये किस लिए फेमस है, तो सेंधा नमक के लिए ये फेमस है, सेंधा नमक के लिए प्रसिद्ध है ये जगह, ठीक है। चलिए, ये तो साल्ट रेंज की बात हो गई। देखिए नेपाल को क्या कहा गया है, नेपाल जो है ना बफर स्टेट है, भारत और चीन के बीच है ना एकदम स्थित है। बफर स्टेट किसको कहते हैं, बफर स्टेट एक छोटा सा देश होता है जो दो पावरफुल देश के बीच स्थित होता है और ये दोनों देशों के बीच एक तरह से शांति बना रहता है इस तीसरे छोटे देश के वजह से, आप ऐसे समझे। तो नेपाल जो है ना वह भारत और चीन के बीच एक बफर स्टेट का काम करता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात, नेपाल भारत और चीन के बीच, भारत और चीन के बीच एक बफर स्टेट है, ठीक है ना, एक बफर स्टेट है। और बफर स्टेट के बारे में भी क्या आपको बताया गया है, बफर स्टेट वैसे छोटे देश होते हैं जो दो दुश्मन ही, वो दुश्मन ही होते हैं यूजुअली, ठीक है ना, वो दो पावरफुल लेकिन दुश्मन देशों के बीच स्थित होते हैं, और ये दोनों दुश्मन देश इसी तीसरे छोटे देश के वजह से ये शांति को मेंटेन करते हैं, ठीक है ना, इसको कहा गया बफर स्टेट। तो भारत और चीन के बीच जो बफर स्टेट का काम करता है वह है नेपाल। चलिए हम लोग पॉइंट नंबर टेन में आते हैं। देखिए राष्ट्रीय खुशहाली आर्थिक पैमाना कैसे हो सकता है भाई, लेकिन थाईलैंड एकमात्र देश है जहां पर है ना आर्थिक पैमाना, आर्थिक प्रगति किसको मानते हैं, वहां पर खुशहाली को। अगर आप प्रसन्न हैं तो आप आर्थिक दृष्टि से आप अच्छे हैं। थाईलैंड एकमात्र देश है जहां पर आर्थिक प्रगति का पैमाना राष्ट्रीय खुशहाली है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट बात, थाईलैंड एकमात्र देश है, ठीक है ना, जहां आर्थिक पैमाना, आर्थिक विकास का पैमाना, आप ऐसा समझिए, आर्थिक विकास का पैमाना, ठीक है ना, क्या होता है, है ना, राष्ट्रीय खुशहाली होता है, राष्ट्रीय खुशहाली होता है। चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। नंबर इलेवन में हम लोग आते हैं। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट, ये दो शब्दावली को पहले समझा जाए। देखिए गोल्डन ट्रायंगल में म्यांमार है, और म्यांमार हालांकि उसमें लाओस और कंबोडिया भी है, आ, मतलब म्यांमार उसमें मेन है। ये अफीम के यहाँ पर इलीगल तरीके से अफीम की खेती बड़े पैमाने पर होती है, ठीक है ना, यहाँ पर अफीम की खेती बहुत बड़े पैमाने पर होती है गोल्डन ट्रायंगल में, ठीक है ना। चलिए तो गोल्डन ट्रायंगल एक जगह का नाम है, ये क्या है गोल्डन ट्रायंगल क्या है भाई, एक जगह का नाम है। इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं, तो इसमें म्यांमार, चलिए है ना, थाईलैंड है ना, म्यांमार, थाईलैंड और लाओस इसमें शामिल हैं, ठीक है ना। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि गोल्डन ट्रायंगल में कौन से देश हैं भाई शामिल, तो म्यांमार, थाईलैंड और लाओस शामिल हैं। और ये जो जगह है किस लिए फेमस है, यह जगह अफीम की खेती के लिए विश्व प्रसिद्ध है, ठीक है ना। चलिए यह जगह गोल्डन ट्रायंगल जगह का नाम है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। यह जगह इस, इस स्थान पर गोल्डन ट्रायंगल में कौन से देश शामिल हैं, इसमें तीन देश शामिल हैं, म्यांमार, थाईलैंड और लाओस, ठीक है। चलिए यह जगह अफीम के लिए, अफीम के खेती के लिए विश्व प्रसिद्ध है, ठीक है ना। चलिए ये तो हो गया सर गोल्डन ट्रायंगल। अब एक है गोल्डन क्रिसेंट, यहां भी अफीम के, यहां दुनिया का सबसे बड़ा अफीम की खेती होता है और वो देश है अफगानिस्तान।
दुनिया का सबसे बड़ा इलीगल तरीके से अफीम का उत्पादन करने वाला देश है अफगानिस्तान। बस दिमाग में ये बात रखा जाए, और वो गोल्डन क्रिसेंट का एक हिस्सा है। तो चलिए, अभी तो हम लोगों ने गोल्डन ट्रायंगल देखा, इसमें शामिल देश कौन कौन से थे भाई? म्यांमार, थाईलैंड और लाओस। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हमें मिलेगा गोल्डन क्रिसेंट, नाम इसका है, इसका कोई अंग्रेजी हिंदी मत खोजिएगा, इसका नाम है गोल्डन क्रिसेंट। इसमें कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें अफगानिस्तान, इसमें शामिल देश कौन कौन से हैं भाई? अफगानिस्तान, इसके बाद है ईरान और एक है पाकिस्तान। ये कैसे रहेगा अलग, ठीक है ना। चलिए, ये गोल्डन क्रिसेंट है, ठीक है ना, इसमें तीन देश शामिल है और ये दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक ये क्षेत्र है, आप ऐसा समझिए, ठीक है ना। ये गोल्डन क्रिसेंट यह दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा अफीम उत्पादक क्षेत्र है। चलिए, ये आपका है गोल्डन क्रिसेंट। दुनिया का सबसे बड़ा अगर देश, अगर एक सिंगल देश के रूप में बात किया जाए तो दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश का नाम है sir Afghanistan. Point number thirteen, Afghanistan, Afghanistan दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश है, अफीम उत्पादक देश है। बस दिमाग में हमें ये लेके चलना है। चलिए पॉइंट नंबर हम 14 में आते हैं। देखिए, म्यांमार का रखाइन जो क्षेत्र है, यहाँ पर रोहिंग्या मुस्लिम जो म्यांमार के अधिकांश जो जनता है वो बौद्ध धर्म मानने वाला है। पहले हम, हम लोग ये समझ लें, ठीक है ना। म्यांमार का जो वहां पर जो मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन है वो बौद्ध धर्म मानती है। वहां का एक क्षेत्र है रखाइन, ठीक है ना, वो पूर्वी म्यांमार में पड़ता है और रखाइन क्षेत्र में रोहिंग्या मुस्लिम अल्पसंख्यक के तौर पर आते हैं। यही रखाइन क्षेत्र से है ना इन रोहिंग्या मुस्लिमों को भगाया गया है, जो कि भारत में ये अवैध रूप से रह रहे हैं और भारत सरकार इनको अब डिपोर्ट करने को लेकर के इनको अब वहां पर छोड़ने का व्यवस्था कर रही है। चलिए, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये जो रोहिंग्या मुस्लिम आज देश के सिक्योरिटी के लिए एक बड़े खतरा बन चुके हैं, देश के सुरक्षा के लिए बहुत बड़े खतरा बन चुके हैं और भारत सरकार कमिटेड है इनको बाहर निकालने के लिए, ठीक है। चलिए, तो ये म्यांमार के किस प्रांत से ही बिलोंग करते हैं? तो रखाइन एक क्षेत्र का नाम है जो कि म्यांमार में पड़ता है और वहीं पर ये मेजोरिटी ऑफ रोहिंग्या मुस्लिम्स रहते हैं। चलिए, तो बहुत एक इंपॉर्टेंट बात क्या है कि म्यांमार के म्यांमार के रखाइन क्षेत्र में, ठीक है ना, रोहिंग्या मुस्लिम, ठीक है ना, अल्पसंख्यक के तौर पर रहते हैं, अल्पसंख्यक के तौर पर रहते हैं। चलिए, तो ये बात है म्यांमार के बारे में। चलिए अब हम लोग आगे चलते चीन। अब देखिए थोड़ा सा चीन के बारे में बात ना हो, जापान के बारे में बात ना हो तो फिर सर Asia के बारे में बात अधूरा रह जाएगा। चलिए जो इंपॉर्टेंट बातें हैं हम सिर्फ उसी बात को लेके बात करेंगे। चलिए अब हम लेते लेके चलते कि चाइना के बारे में। चाइना बहुत सारी चीजों का ना जनक देश माना गया है, जैसे कागज, रेशम, चाय पत्ती, ठीक है ना, चाय कह लीजिए उनका वो है ना, कहिए कि जनक देश है वो, है ना। आप ऐसा समझिए तो चीन को जनक देश माना जाता है, मतलब स्टार्ट करने वाला देश, ठीक है ना। किन किन चीजों का भाई? चाय, रेशम, कागज, सोयाबीन, बारूद, इन चीजों का वो माना गया है कि ये एक मतलब फादर है, ठीक है ना, इन चीजों का वो फादर है। ये सब चीज चीन से ही स्टार्ट हुए हैं। कागज का स्टार्ट, कागज को शुरू करने वाला कंट्री चाइना। चलिए एक देखिए, अब हम लोग बात को आगे करते। चाइना भले बड़ा देश है लेकिन इसका केवल 15% भूमि ही कृषि योग्य है, लेकिन उन्नत बीज के किस्म, फर्टिलाइजर का प्रयोग करके, कीटनाशक का प्रयोग करके आज चीन लगभग हर प्रकार के अनाज में एक लीडिंग कंट्री है, ठीक है ना। कोई अनाज ऐसा नहीं है जिसमें कि चीन एक अग्रणी देश नहीं है, आप ऐसे समझिए। तो चीन का केवल 15% भूमि ही कृषि योग्य है। हालांकि देश बहुत बड़ा है, दुनिया का ये सबसे चौथा देश है सबसे बड़ा, सबसे पहले है रूस, कनाडा, अमेरिका और चीन। तो क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से ही तो दुनिया का सबसे चौथा सबसे बड़ा देश है, लेकिन इसके अधिकांश जो भूमि है वो पथरीला है, रेगिस्तानी है, पहाड़ी है। आप ये समझ लें केवल इसके टोटल एरिया का 15% ही कृषि योग्य भूमि है, जबकि भारत के अंदर ये लगभग 50% भूमि पर खेती होती है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ठीक है। चलिए तो चीन का, चीन के बारे में हम बस इतना कह सकते हैं, चीन का केवल 15% भूमि ही भूमि ही खेती योग्य है, जिस पर खेती की क्रिया होती है, जिस पर खेती की क्रिया होती है। चलिए देखिए, चीन ताइवान पर हमेशा दावा करता है कि ताइवान उसका क्षेत्र है। ताइवान जो है ये कहाँ स्थित है? तो फार्मोसा द्वीप पर स्थित है। चलिए ताइवान जो है ताइवान फार्मोसा है ना द्वीप पर स्थित है, द्वीप पर स्थित है। चलिए, एक क्षेत्र का नाम है डंकारा, वो चीन का क्षेत्र है जो कि तेल शोधन के लिए, तेल उत्पादन के लिए फेमस क्षेत्र है। चलिए देखते हैं, है ना, चीन का डंकारा, चीन का डंकारा क्षेत्र, ठीक है ना, तेल उत्पादन के लिए, तेल उत्पादन के लिए फेमस है, तेल उत्पादन के लिए फेमस है। चलिए हम लोग आते हैं पॉइंट नंबर 19 में। देखिए पॉइंट नंबर 19 क्या है हमारा कि अब हम थोड़ा सा जापान के बारे में थोड़ा सा घूम लेते हैं, ठीक है ना। चलिए जापान के जो इंपॉर्टेंट जो भी द्वीप है उसके बारे में बात किया गया, होन्सु, होकाइडो, ठीक है ना, ये उसके इंपॉर्टेंट द्वीप है। और उसका जो मेन जो बंदरगाह है, जापान का प्रमुख जो बंदरगाह है वो कुछ इस तरह से है। चलिए जापान के कुछ बंदरगाह को देखा जाए, योकोहामा, कौन कौन बंदरगाह है जापान में? योकोहामा, ठीक है ना, नगोया, कोबे, नगोया, कोबे, ये इसके प्रमुख बंदरगाह हैं, ठीक है ना, ये जापान के प्रमुख बंदरगाह हैं, योकोहामा, नगोया, कोबे। चलिए देखिए जापान जो है वो Asia में सबसे ज्यादा जल विद्युत, मतलब जल विद्युत को सबसे ज्यादा एक्सप्लोर करने में, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को सबसे ज्यादा एक्सप्लोर करने में जो सफल देश रहा है वो जापान रहा है। चलिए तो हम यहाँ कह सकते हैं कि जापान नंबर ट्वेंटी में आते हैं, जापान ने सबसे ज्यादा Asia में, है ना, सबसे ज्यादा, है ना, जल विद्युत, जल विद्युत, है ना, पैदा किया है Asia के अंदर में, ठीक है ना, Asia के भीतर में ये बातें हैं। चलिए हम आते हैं, देखिए जापान के लोग सबसे ज्यादा दीर्घायु के लोग होते हैं। दुनिया में अगर सबसे लंबी उम्र के कोई लोग होते हैं जो अपनी लंबी उम्र के लिए फेमस होते हैं तो जापान के, ठीक है ना, जापान के जो लोग होते हैं अपने लॉन्जेविटी के लिए फेमस होते हैं। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं जापान की जो, जो बंदरगाह है वो, तो ये बंदरगाह हो गए योकोहामा, नगोया और कोबे। चलिए सर्वाधिक जो जल विद्युत का विकास हुआ है वो जापान में हुआ है। क्योटो इसका ओल्ड कैपिटल है, ठीक है ना, क्योटो जो था वो जापान का ओल्ड कैपिटल है, इसका न्यू जो कैपिटल है आ, वही जो अभी कैपिटल है वो टोक्यो है, ठीक है। ये तो जापान के बारे में बात हो गई। चलिए अब हम लोग बात कुछ और कर लेते हैं, कुछ और दूसरे एशियाई देशों के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए पहले दो तीन चीजें पहले यहाँ से हम थोड़ा निकनेम हम देख लेते हैं कि किस देश का क्या निकनेम है, तो वो काम करेगा, ठीक है ना। चलिए तो ओसाका को, ओसाका को क्या कहते हैं? जापान का है ना, इसको जापान का मैनचेस्टर कहते हैं। ओसाका को मैनचेस्टर किस लिए फेमस है? तो मैनचेस्टर सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए फेमस है, ठीक है ना। इसको मैनचेस्टर आप पढ़ेंगे, मैनचेस्टर इंग्लैंड में एक शहर है जो कि सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए फेमस है। अच्छा, शंघाई को क्या कहते हैं भाई? ये जापान का, ये नहीं सॉरी, ये चीन का मैनचेस्टर है, ये चीन का मैनचेस्टर है। नगोया क्या है? नगोया क्या है जापान का? तो इसको जापान का डेट्रॉइट कहते हैं। डेट्रॉइट क्यों फेमस है? तो डेट्रॉइट जो है ना वो गाड़ी के उत्पादन के लिए फेमस है। डेट्रॉइट इसको कहते हैं, जापान का इसको डेट्रॉइट कहते हैं। चलिए अब हम लोग पॉइंट नंबर हम आते हैं ट्वेंटी टू में। थोड़ा पॉइंट नंबर हम लोग ट्वेंटी टू देखते हैं। देखिए मलेशिया, ठीक है ना, मलेशिया टीन उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है और पाम ऑयल, ताड़ का तेल, ठीक है ना। चलिए तो मलेशिया के बारे में थोड़ा सा ये जान लेते हैं। मलेशिया है ना, पाम ऑयल, पाम, पाम तेल है ना, इसको हम ऐसे कह सकते हैं, पाम ऑयल तथा टीन के उत्पादन के लिए, तथा टीन के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है ना, तथा टीन के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। इंडोनेशिया भाई सिनकोना, सिनकोना के छाल से कुनैन दवा बनती है मलेरिया के उपचार के लिए। तो जो इंडोनेशिया है वो, वो सिनकोना के उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। चलिए इंडोनेशिया सिनकोना के उत्पादन के लिए, ठीक है ना, विश्व प्रसिद्ध है। चलिए हम लोग आगे बात को लेके चलते हैं, ट्वेंटी फोर में आते हैं। देखिए पश्चिमी एशियाई देश में सबसे ज्यादा क्रिश्चियन जो है वो लेबनान देश में है, ठीक है ना। लेबनान को पूर्व का स्विट्जरलैंड कहते हैं, है ना, लेबनान को पूर्व का स्विट्जरलैंड कहते हैं। पश्चिमी एशियाई देशों में, पश्चिमी एशियाई देशों में सबसे ज्यादा क्रिश्चियन, सबसे ज्यादा क्रिश्चियन किस देश में है भाई? तो लेबनान में है। सबसे ज्यादा क्रिश्चियन जो है वो लेबनान में है, ठीक है ना। यहाँ का कार्निवाल जो है ना वो वर्ल्ड फेमस है। लेबनान का कार्निवाल जो है ना वो वर्ल्ड फेमस है। चलिए लेबनान का कार्निवाल उत्सव होता है, ये क्रिश्चियनिटी का ये उत्सव है। लेबनान का कार्निवाल उत्सव है ना वर्ल्ड फेमस है। चलिए आप लोग अक्सर सुनते होंगे न्यूज में गोलन हाइट, है ना, गोलन हाइट नाम है, वो कोई अर्थ नहीं है, गोलन हाइट नाम है। ये इजराइल, आप ऐसा समझिए इजराइल और ये सीरिया के बीच विवाद का एक जड़ है, ठीक है ना। गोलन हाइट के बारे में अक्सर न्यूज में बात आते हैं। चलिए गोलन हाइट नाम है उसका, गोलन हाइट, चलिए गोलान हाइट एक नाम है, ठीक है ना, सीरिया और सीरिया एवं इजरायल के बीच विवाद का कारण है, विवाद का कारण है। चलिए देखिए यरूशलेम, यरूशलेम में तीन धर्म जन्म लिए हैं, इस्लाम, यहूदी और क्रिश्चियन। और यरूशलेम को इजराइल ने राजधानी बना लिया है। तो खाड़ी देशों से इजराइल का इसलिए आ, मतलब मतभेद है, वो इजराइल को वो आ, मतलब यरूशलेम को इजराइल का हिस्सा नहीं मानते हैं, ठीक है। चलिए यरूशलेम बहुत इंपॉर्टेंट है, यरूशलेम, ठीक है ना। चलिए ये यरूशलेम क्या है, तो ईसाई, यहूदी एवं मुस्लिम धर्म से जुड़ा है, मुस्लिम धर्म से जुड़ा शहर है, ठीक है ना, जुड़ा शहर। और यही जो शहर है ये क्या कहते हैं, मतलब ये इजराइल और खाड़ी देशों के बीच विवाद का कारण है। चलिए पॉइंट नंबर ट्वेंटी में आते हैं। हैफा एक शहर है इजराइल में जो कि उसका प्रमुख औद्योगिक शहर है। चलिए हैफा तथा तेल अबीब, तथा तेल अबीब, ठीक है ना। चलिए इजराइल का, इजराइल का प्रमुख औद्योगिक शहर है, प्रमुख औद्योगिक शहर है। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं ट्वेंटी नाइन में। देखिए सऊदी अरबिया दुनिया का एकमात्र देश है जहां पर कोई नदी नहीं है। चलिए सऊदी अरबिया के बारे में आप ये जान लीजिए, ठीक है ना। चलिए इंपॉर्टेंट बात है, सऊदी अरब, सऊदी अरब एकमात्र देश है, एकमात्र देश है जहां कोई नदी नहीं है, जहां कोई नदी नहीं है। चलिए हम लोग पॉइंट नंबर थर्टी में आते हैं। देखिए बांडुंग शहर बहुत हमेशा था, बांडुंग सम्मेलन, बांडुंग सम्मेलन आप अक्सर सुनेंगे। बांडुंग सम्मेलन जो होता है ना, बांडुंग शहर में है, और बांडुंग शहर का संबंध किससे है, इंडोनेशिया से है। बांडुंग शहर का संबंध, ठीक है ना, किससे है, इंडोनेशिया से है। देखिए इंडोनेशिया एक, एक ऐसा मतलब देश है जिस जो कि उत्तरी गोलार्ध में भी है और इसके कुछ जो द्वीप हैं वो दक्षिणी गोलार्ध में भी है। हालांकि देखिए Asia के जितने भी देश हैं ये सारे उत्तरी गोलार्ध में आते हैं, केवल इंडोनेशिया के कुछ जो द्वीप हैं वो दक्षिणी गोलार्ध में पड़ता है, यानी कि इंडोनेशिया एक इंटरकॉन्टिनेंटल कंट्री है। देखिए दो तीन बातें आप जान लीजिए। रूस, रूस Asia में भी आता है, ये रूस इतना बड़ा है, Asia में भी आता है, यूरोप में भी आता है। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं। तुर्की, तुर्की का विस्तार कहां से कहां तक है भाई? ये Asia में भी है, तुर्की Asia में भी है, तुर्की यूरोप में भी है, है ना। इसलिए कभी-कभी ना आप देखेंगे कि एक सवाल आता है कि यूरोप का बीमार देश किसे कहते हैं, तो यूरोप का बीमार देश कहा जाता है टर्की को, चूंकि यहाँ पर बाकी देशों के मुकाबले जो यूरोप के जो बाकी देश है ना, उनके मुकाबले यहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की कमी है, मतलब उतने इंडस्ट्रियल डेवलप्ड ये कंट्री नहीं है जितने कि जर्मनी, फ्रांस और ब्रिटेन जैसे देश है। तो कहने का मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि यूरोप का बीमार देश, यूरोप का बीमार देश किसको कहा जाता है, तो वह है तुर्की, ठीक है ना। वो Asia और यूरोप दोनों में, इसका जो इस्तांबुल जो शहर है उसका विस्तार Asia और यूरोप दोनों में है। तो हमें ये समझना होगा कि जो रूस है वो Asia, उसका इतना बड़ा रसा, मतलब समझिए कि इतना बड़ा ये एक करोड़ सत्रह लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में लगभग इसका क्षेत्रफल है। तो ये Asia और यूरोप दोनों में पड़ता है। टर्की भी Asia यूरोप दोनों में है। चलिए इसी प्रकार इंडोनेशिया उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दोनों में है, कह सकते हैं क्या? इसी प्रकार इंडोनेशिया, इंडोनेशिया है ना, ये सर्वाधिक मुस्लिम पॉपुलेशन वाला कंट्री है दुनिया में। अगर सबसे ज्यादा कहीं मुस्लिम पॉपुलेशन अगर है तो वो इंडोनेशिया में है। चलिए तो इंडोनेशिया में है ना, इंडोनेशिया का विस्तार आप ऐसे समझे, ठीक है ना, वो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दोनों में है। उत्तरी गोलार्ध है ना, चलिए नॉर्दर्न हेमिस्फीयर आप इसको कहिए अंग्रेजी में, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दोनों में है, दक्षिणी गोलार्ध दोनों में है। तो ये सब बातें बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं आपके एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे, आ, अब हम लोग कुछ बात करते हैं, कुछ ऐसे देश हैं और उनके राजधानी है जो Asia से संबंधित है। हम लोग उन देशों को देखेंगे जिनका आ, मतलब चर्चा कम होता है, लेकिन राजधानी और वैसे देश, चूंकि देखिए अब श्रीलंका की राजधानी क्या है, श्री जयवर्धन पुरे कोटो, ये आप जानते हैं। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, आप ये जानते हैं। चीन की राजधानी शंघाई, आप ये जानते हैं। हम लोग कुछ वैसे देश के नाम के बारे में हम जा रहे हैं जिसको हम लोग कम सुनते हैं, लेकिन चूंकि एग्जामिनेशन को इससे कोई लेना देना नहीं है। एग्जामिनेशन में ये सारे सवाल कई बार आ चुके हैं, इनकी राजधानी और इनका देश मैचिंग कभी करने को देता है या कभी सिंगल सवाल के रूप में भी आ सकता है। तो अब हम कुछ देश और उसके राजधानी के बारे में बात करेंगे। चलिए पॉइंट नंबर थर्टी थ्री, पॉइंट नंबर हमारा थर्टी थ्री क्या होगा? देश और राजधानी। लेकिन ये बहुत ही ज्यादा चर्चा में रहने वाले देश नहीं है। पहले ये हम आपको ये समझाते हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, रूस की तरह ये चर्चा में रहने वाले देश नहीं है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं बहरीन से। चलिए, बहरीन की राजधानी मनामा, मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर। चलिए, साइप्रस की राजधानी निकोसिया, साइप्रस की राजधानी निकोसिया। अजरबैजान, अजरबैजान की राजधानी बाकू। चलिए, इसके बाद हम लोग आते हैं साना, यमन, यमन का राजधानी जो है वह साना। चलिए, तजाकिस्तान, तजाकिस्तान और इसका राजधानी दुशानबे, दुशानबे। चलिए, इसके बाद हम आते हैं खजाकस्तान, सब नाम भी है थोड़ा सा ये सब, खजाक, खजाक, खजाकस्तान, ठीक है ना, नूर सुल्तान। चलिए, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान, इसको आप आराम से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका राजधानी है ताशकंद, और इसका राजधानी है ताशकंद। चलिए हम लोग कुछ और देख लेते हैं। इसके बाद है आ, सीरिया, ठीक है ना, तो दमिश्क। चलिए, और इसके बाद हम आते हैं तो फिर ओमन, मस्कट, ओमान, मस्कट। चलिए, अब हम लोग कुछ निक नेम आते हैं, है ना, कुछ निक नेम आते हैं पॉइंट नंबर थर्टी फोर में, है ना, उपनाम, है ना, देश और उपनाम, या उपनाम और देश, वो, वो, वो उपनाम किस देश को दिया गया है। चलिए, जैसे कि अभी मैं थोड़ा देर में पहले बोला था पूर्व का स्विट्जरलैंड, पूर्व का स्विट्जरलैंड ये किसे कहा गया है? लेबनान को। अगर एशियाई देशों में अगर हम बात करें तो ये लेबनान है। चलिए, पूर्व का ब्रिटेन, पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन किसको कहा गया है? पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन किसको कहा गया है सर? तो पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन कहा गया है जापान को, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के कारण, ठीक है ना। चलिए, नहरों का देश, नहर का विस्तार बहुत ज्यादा यहाँ पर हुआ है। नहरों का देश किसको कहा गया है? पाकिस्तान को। पाकिस्तान में ना नहरों का बहुत बड़ा जाल है, आप ऐसा समझिए। चलिए, इसके बाद नदियों का देश, वहां बहुत सारी नदियां हैं, नदियों का देश ये कहा गया है बांग्लादेश को।
नदियों का देश कहा गया है बांग्लादेश को। बांग्लादेश एक छोटा सा देश है, लेकिन उसमें कई नदियां और प्रमुख नदियां बहती है, जैसे कि ब्रह्मपुत्र है, गंगा है, ये सब वहां की प्रमुख नदियां हैं। नदियों का देश, लैंड ऑफ थंडरबोल्ट है ना, थाईलैंड। लैंड ऑफ है ना थंडरबोल्ट, वज्रपात का देश, थंडरबोल्ट आप इसको ऐसे समझें तो वो है थाईलैंड है। ये सारे निकनेम है जो कि एशियाई देशों से रिलेटेड है। लैंड ऑफ राइजिंग सन, उगते सूरज का देश जापान, ठीक है ना। लैंड ऑफ राइजिंग सन किसको कहा गया है? जापान को। जापान को भूकंपों का भी देश कहा गया है। तो ये सारी बातें हैं Asia से संबंधित। आज की बात हमारा इतना ही रहा। Asia से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट चीजों को हम लोगों ने देख लिया, जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये कॉन्टिनेंट का और वर्ल्ड हिस्ट-, World Geography का ये सीरीज जारी रहेगा। आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.